हेलो प्यारे बच्चों, कक्षा सातवीं गणित की प्रश्नावली 12.2 में आपका स्वागत है। हम करेंगे आज बचे हुए शेष सवालों को। तो आइए प्रश्न संख्या 5 से शुरू करते हैं। घटा x की दो जम घटा y की दो जमा छः एक्स वाई जमा बीस प्राप्त करने के लिए तीन एक्स की दो घटा चार वाई की दो जमा पाँच एक्स वाई जमा बीस में क्या निकाल लेना चाहिए। बच्चों, निकालते हम कोई चीज़ किसी के अंदर से तो वो चीज़ कम हो जाती है, यानी कि घट जाती है। तो यहाँ निकाल लेने का मतलब है कि उसके अंदर से हम क्या घटाएं कि वो हमें घटा एक्स की दो घटा वाई की दो जमा छः एक्स वाई जमा बीस प्राप्त हो। तो इसको हम बिल्कुल उसी तरीके से करेंगे जैसे हमने पहले किया है। बच्चों, हमने मान लिया कि हमें x उसके अंदर से निकाल लेना चाहिए। किसके अंदर से? इसके अंदर से। हमने क्या निकाल लिया? X, यानी कि घटा कर दिया x। तो हमें क्या प्राप्त होगा? हमें प्राप्त होगा x की दो घटा x की दो घटा y की दो जमा छः एक्स वाई जमा बीस। क्योंकि हमसे ये पूछा है कि इसमें से ये सॉरी क्योंकि हमसे ये पूछा है कि इसको प्राप्त करने के लिए हमें इसके अंदर से क्या निकाल लेना चाहिए। तो हमने मान लिया कि हमें x निकालना चाहिए, तब हमें ये मिल जाएगा। तो इसको हल करते हैं। आइए, तीन एक्स की दो घटा चार वाई की दो जमा पाँच एक्स वाई जमा बीस। हम क्या करते हैं बच्चों, x को उधर लेके जाते हैं, इसको उठा के इधर ले आते हैं। इधर ले आएंगे तो इसके अंदर से ये सारे का सारा घट जाएगा। घटा x की दो घटा y की दो जमा छः एक्स वाई जमा बीस बराबर x को उठा के हम लेंगे इधर, तो ये माइनस से क्या हो जाएगा प्लस, क्योंकि हमें जो राशि निकालनी है उसको हमें प्लस में रखना है। आगे हल करेंगे इसको। तीन एक्स की दो घटा चार वाई की दो जमा पाँच एक्स वाई जमा बीस। अब ये सारे निशान क्या होंगे, बदल जाएंगे, क्योंकि बाहर गया है माइनस, तो ये x की दो हो जाएगा प्लस का, y की दो भी प्लस का, छः एक्स वाई घटा हो जाएगा, बीस भी घटा हो जाएगा, बराबर x। अब देखो बच्चों, यहाँ से x की दो वाले कौन कौन से हैं, यहाँ पर तीन एक्स की दो और x की दो दोनों जमा है, तो चार एक्स की दो घटा के चार वाई की दो जमा के वाई की दो, ये प्लस का ये माइनस का घट जाएगा, बचेगा घटा के तीन वाई की दो।
पाँच एक्स वाई घटा के छः एक्स वाई, ये प्लस का ये माइनस का घटेगा, घटा का एक एक्स वाई, एक को हम लिखते नहीं है, बीस जमा का और बीस घटा का जीरो बराबर एक्स। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि x बराबर है चार एक्स की दो घटा तीन वाई की दो घटा एक्स वाई। तो हमें ये राशि उसके अंदर से निकाल लेनी चाहिए, ये हमारा आंसर हो जाएगा। सिक्स्थ का ए पार्ट है तीन एक्स घटा वाई जमा ग्यारह और घटा वाई घटा ग्यारह के योग में से, यानी दोनों के जोड़ में से तीन एक्स घटा वाई घटा ग्यारह को घटाइए। तो हमें पहले इन दोनों को जोड़ना है, उसके बाद उसके अंदर से हमें तीन एक्स घटा वाई घटा ग्यारह को घटाना है। इसी प्रकार है बी पार्ट, चार जमा तीन एक्स और पाँच घटा चार एक्स जमा दो एक्स की दो के योग में से इन दोनों को जोड़िए, उसमें से तीन एक्स की दो घटा पाँच एक्स और घटा एक्स की दो जमा दो एक्स जमा पाँच के योग को घटाइए। यानी पहले यहाँ पर हम क्या करेंगे, इन दोनों का जोड़ करेंगे, फिर इन दोनों का जोड़ करेंगे और इन दोनों के जोड़ में से इन दोनों के जोड़ को घटाएंगे। तो बच्चों सिक्स्थ के ए पार्ट में ऐसे लिख लेंगे, इन दोनों को जोड़ना है और उस दोनों के जोड़ जो आएगा उसमें से इसको घटाना है। तो आइए इसको हल करते हैं। तीन एक्स घटा वाई जमा ग्यारह, तीन एक्स घटा वाई जमा ग्यारह जमा, अब यहाँ पर जमा है, अंदर यहाँ पर माइनस है, घटा है, बाहर जमा का निशान हो तो अंदर के निशान बदलते नहीं हैं। कब बदलेंगे? जब बाहर क्या हो, घटा का निशान, तो अंदर के निशान वही रहेंगे। तो जमा और घटा ये हमारा हो जाएगा घटा, जिसको हम यहाँ पर घटा लिख लेंगे। फिर घटा के ग्यारह, इसमें से हमें घटाना है इस सारे को, तो इनके निशान बदल जाएंगे। अब तीन एक्स घटा हो जाएगा, वाई जमा हो जाएगा, ग्यारह भी जमा का हो जाएगा। ये हमारे पास होगा तीन एक्स घटा वाई जमा ग्यारह। बच्चों जमा और घटा तो घटा आएगा, वाई घटा ग्यारह घटा तीन एक्स जमा वाई जमा ग्यारह। अब यहाँ से देखो तीन एक्स प्लस का तीन एक्स माइनस का कट जाएगा, वाई घटा का वाई जमा का कट जाएगा, ग्यारह जमा का ग्यारह घटा का ये भी कट जाएगा। हमारे पास बचेगा घटा वाई जमा ग्यारह, या कह सकते हैं ग्यारह घटा वाई, ये हमारा आंसर होगा। दो संख्याएं समान हों और दोनों के निशान अलग अलग हों, जमा घटा, तो आपस में कट के जीरो हो जाता है। छठे का बी पार्ट है, इन दोनों के योग में से, इन दोनों के योग में से इन दोनों का योग घटाइए। तो हमने क्या किया, इन दोनों को का योग कर लिया और घटा दिया इन दोनों का योग। पहले इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये हमारे पास आएगा चार जमा तीन एक्स जमा पाँच घटा चार एक्स जमा दो एक्स की दो। इसके बाद घटा का निशान लगाएंगे, इन दोनों को जोड़ लेंगे, तीन एक्स की दो घटा पाँच एक्स घटा एक्स की दो जमा दो एक्स जमा पाँच, ये हो जाएगा। आगे हल करेंगे, चार जमा तीन एक्स जमा पाँच घटा चार एक्स जमा दो एक्स की दो। अब ये बाहर माइनस का अंदर के निशान बदल जाएंगे, घटा के तीन एक्स की दो जमा पाँच एक्स जमा एक्स की दो घटा दो एक्स घटा पाँच, ये हो जाएगा हमारे पास। अब एक जैसे पदों को देखेंगे, यहाँ पर पहले लेते हैं हम चार और घटा पाँच, ये बचेगा हमारे पास घटा का एक, तीन एक्स और घटा के चार एक्स, फिर है पाँच एक्स घटा के दो एक्स। पहले लेते हैं हम जोड़ वाले, तीन एक्स और पाँच एक्स आठ एक्स और घटा के चार एक्स और घटा के दो एक्स, ये आएंगे घटा के छः एक्स। तो आठ एक्स हमारे पास हैं जमा के और छः एक्स हैं घटा के, तो हमारे पास बचेंगे आठ एक्स घटा छः एक्स दो एक्स जमा के। फिर है हमारे पास दो एक्स की दो और एक्स की दो, तीन एक्स की दो और घटा के भी तीन एक्स की दो, ये कट जाएंगे क्योंकि दो एक्स की दो एक्स की दो तीन एक्स की दो और घटा के तीन एक्स की दो कट जाएगा। अब हमारे पास कुछ नहीं बचेगा, यही हमारा आंसर होगा। अभी हमारे पास बच्चों एक पद बचता है यहाँ पर, देखो यहाँ पर शुरू में ही था हमारे पास, ये हमने लिया था चार और घटा के पाँच घटा के एक, लेकिन जमा का पाँच भी है तो ये बचेगा हमारे पास, ये पाँच से घटा पाँच तो कट जाएगा, हमारे पास बचेगा यहाँ पर सिर्फ चार, तो हमारा आंसर हो जाएगा दो एक्स जमा चार, ये हमारा आंसर होगा।